देखिए, अगर आपके पास कोई सी भी नॉइज़ की स्मार्ट वॉच है और आप जैसे ही उसे चालू करते हैं तो यहाँ पर इस तरीके से Qr Code लिखकर आता है और यहाँ पर नॉइज़ का लोगो आता है और इसके अलावा आपकी स्मार्ट वॉच चालू नहीं होती है। तो यहाँ पर मैं आपको इसे पूरी तरीके से चालू करके बताऊंगा, चाहे आपकी कोई सी भी नॉइज़ की स्मार्ट वॉच हो। तो आपको इसके लिए अपने फ़ोन को ले लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर में जाना है और प्ले स्टोर में जाकर ये Noise Fit की जो एप्लीकेशन है इसे इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। इंस्टॉल करने के बाद ओपन कर लें। अब यहाँ पर ये ओपन होगी जैसे ही, थोड़ा सा वेट कर लें। नीचे ये टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करने बोलेगा तो टिक करके I agree कर दें, कंटिन्यू कर दें। यहाँ पर कंटिन्यू कर दें। अब आपको यहाँ पर अपने जीमेल को या गूगल को यहाँ पर सिलेक्ट सेलेक्ट कर लेना है, गूगल ऑप्शन को, ठीक है। फोन में जो भी ईमेल आईडी होगी उसे सेलेक्ट कर लें, ठीक है। मैं इस वाली को सेलेक्ट कर लेता हूं। यहां पर आपका फोन नंबर आपको डालना है, तो फोन नंबर आप अपना डाल दीजिए और यहां पर यस कर दीजिए। तो आपको एक ओटीपी आएगा। यहां पर देखिए ओटीपी आ गया है, हम ओटीपी यहां पर एंटर कर देते हैं और ओटीपी यहां पर डालने के बाद यहां पर डन कर दें, नीचे कंटिन्यू कर दें। यहां पर while, while using the app पे क्लिक करें और यहां पर इसे अलाउ कर दें। और यहां पर, यहां पर भी ब्लूटूथ ऑन करने के लिए बोलेगा तो ब्लूटूथ यहां से ऑन कर दें, ठीक है। अब देखिए आपकी स्मार्ट वॉच यहीं पर आ गई है, colorfit thrill है, नॉइस की colorfit thrill है, तो आपकी भी यहाँ पर नॉइस की वॉच आ गई होगी। बट अगर आप Qr Code से स्कैन कर, करना चाहें तो Qr Code से भी स्कैन कर सकते हैं, बट बहुत से लोगों का Qr Code से स्कैन नहीं होता है, तो आप यहाँ पर वॉच पे क्लिक कर देंगे तो भी वो कनेक्ट हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पर ये जो वॉच दिख रही है, लेकिन मैं आपको एक बार Qr Code से भी करके दिखा देता हूँ। अपनी वॉच का मैंने Qr Code on कर लिया है, यहाँ पर मैं वॉइल यूजिंग the app कर देता हूँ, तो यहाँ पर Qr Code के थ्रू इसे हम स्कैन कर लेते हैं। तो देखिए ये पैर हो गई है। अभी हमारी एक नोटिफिकेशन आएगा हमारे ये इसमें, देखिए पैर सक्सेसफुली कनेक्ट हो चुकी है। यहाँ पर गेट स्टार्टेड पे क्लिक करिए और हमारी वॉच यहाँ पर कनेक्ट हो गई है। ये देख सकते हैं वॉच हमारी कनेक्ट हो गई है।